हाय बच्चा लोगों, कैसे हैं आप? बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर रहे हो ना? करते रहिए। और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने favourite channel Kjb science easy learning। और बच्चा लोगों, आज हम आपके लिए लाए हैं बढ़िया सा चैप्टर, बहुत important topic, that is how do organism reproduce of class tenth. Okay, important chapter है और आज हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं बच्चा लोगों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और आप सामने डायग्राम देख रहे होंगे that is regeneration planaria, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। और ये टॉपिक इसमें से जो आज मैं पढ़ा रहा हूँ पक्का हंड्रेड परसेंट आपको कुछ ना कुछ बोर्ड एग्जाम में ज़रूर मिलेगा। ओके, तो खूब सारा पढ़ा करिए, खूब सारा अच्छी तरह से मेहनत करिए, अच्छे बोर्ड में मार्क्स लाइए, पक्का अच्छे मार्क्स आएंगे। ओके बच्चा लोगों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक Asexual Reproduction। क्लियर? चलिए तो बच्चा लोगों, Asexual Reproduction आप सभी को पता है, वो रिप्रोडक्शन जिसमें सिंगल पेरेंट्स इन्वॉल्व होता है, कोई भी सेक्स सेल्स का फ्यूजन नहीं होता, जो हम पढ़ चुके हैं। तो हम पढ़ने जा रहे हैं बच्चा लोगों टाइप्स ऑफ Asexual Reproduction। और टाइप्स ऑफ Asexual Reproduction में या मेथड्स ऑफ Asexual Reproduction में पहला टाइप है that is fission, दूसरा बडिंग, तीसरा रीजनरेशन, चौथा फ्रेगमेंटेशन, पांचवा स्पोर फॉर्मेशन और सिक्स वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। और इसमें एक नई वैरायटी है that is tissue culture, जिसे आप ह्यूमन में बोलते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी होता है ना, इसी तरह प्लांट्स में टिश्यू कल्चर होता है। क्लियर? तो एक एक करके सारा पढ़ेंगे, ढंग से पढ़ेंगे। सबसे पहला पढ़ने जा रहे हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फिजन। ओके बच्चे लोगों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिजन। तो चलिए बच्चे लोगों, fission the process in which parent body split to form two और मोर न्यू ऑर्गेनिज्म। बच्चा लोगों, वो प्रोसेस जिसमें पेरेंट्स की बॉडी जो होती है बच्चा लोगों, पेरेंट ऑर्गेनिज्म की बॉडी टूटकर दो या दो से ज़्यादा नए ऑर्गेनिज्म बना देती है, क्या कहलाता है? फिशन। सबको पता होगा फिशन दो तरीके का होता है और पहला तरीका है बाइनरी फिशन और दूसरा तरीका है मल्टीपल फिशन। सबको पता है बाइनरी फिशन जिसमें एक ऑर्गेनिज्म से दो ऑर्गेनिज्म बन जाए और मल्टीपल फिशन जिसमें एक से बहुत सारे बन जाए। तो चलिए हम पढ़ते हैं बाइनरी फिशन। ओके, देखिए बाइनरी फिशन, और आपके सामने बाइनरी फिशन अमीबा का बना हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, ढंग से देखेंगे तो the, uh, fission In which parent body splits to form two new organism. सबको पता है बाइनरी मतलब दो, कंप्यूटर में बाइनरी नंबर होते हैं ना जीरो वन, इसी तरह बाइनरी का मतलब ही टू होता है। क्या कहलाता है? बाइनरी फिशन। जैसे किस किस में होता है? अमीबा में होता है, पैरामीशियम में होता है, एगुलिना, बैक्टीरिया, लीशमैनिया, इन सब में बच्चा लोगों को क्या होता है? Binary fission. Clear? कैसे होता है उसके लिए आपको पढ़ना है हमारे सिलेबस में, बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना, binary fission in amoeba. Okay, चलिए, तो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चे लोगों, पक्का पेपर में आता है। तो अमीबा में जो फिशन होता है उसमें सबसे पहले अमीबा का जो न्यूक्लियस होता है, सबसे पहले याद रखिए न्यूक्लियस डिवाइड्स होता है इनटू टू इक्वल पार्ट्स में। क्लियर? इस प्रोसेस का नाम, this process is called karyokinesis. Karyo मतलब होता है कैरियो, that is nucleus. Okay, और काइनेसिस मतलब डिवीजन। तो सबसे पहले न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, इस पे एक नंबर का एमसीक्यू पूछ लेता है। अब इसके बाद न्यूक्लियस के डिवीजन के बाद after the division of nucleus cytoplasm also divides into two equal parts. This process is called cytokinesis. What is cytokinesis बताइए? साइटोकाइनेसिस मींस सेल, cytoplasm का division. Clear? Now each part of amoeba contain one nucleus surrounded with cytoplasm. इस तरह से अमीबा के दो पार्ट बन गए और दो पार्ट, हर पार्ट में एक न्यूक्लियस होता है और उससे, उसमें, अ, न्यूक्लियस किससे सराउंड रहता है? साइटोप्लाज्म से। क्लियर? पक्का बच्चों? In this way two daughter amoeba are formed. क्या बन जाएंगे बच्चा लोगों? दो डॉटर अमीबा बन जाते हैं। क्लियर? तो इस तरह से बाइनरी फिशन हुआ। इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और ये डायग्राम है, डायग्राम वैसे मैंने अभी आपको दिखाया तो मैं दोबारा दिखा दे रहा हूँ, इधर देखेंगे सारे लोग। तो ये डायग्राम बच्चे लोगों बहुत इंपॉर्टेंट है, डायग्राम पक्का पेपर में आएगा। ओके, तो इस डायग्राम में आपको क्या दिख रहा है कि पहले अमीबा जो था, अमीबा का पहले न्यूक्लियस बड़ा हो रहा है, ये न्यूक्लियस है बड़ा हो रहा है और धीरे धीरे न्यूक्लियस दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ। तो पहले न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, फिर साइटोप्लाज्म का डिवीजन हुआ और फिर अमीबा से दो पार्ट बन गए। इंपॉर्टेंट डायग्राम डाल देना, हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम में आने के चांस रखता है। क्लियर बच्चा लोगों, सबको आ रहा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है binary fission in amoeba. Clear? पक्का? चलिए, तो नेक्स्ट बच्चा लोगों अब आता है लीशमैनिया का बाइनरी फिशन। पूछ लिया जाता है लीशमैनिया और अमीबा के बाइनरी फिशन में क्या डिफरेंस होता है, बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना, काफ़ी बार पेपर में आता है।
तो बच्चा लोगों देखिए इधर, Leishmania is a protozoa which causes kala-azar disease. याद रखिए, एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लेता है, कालाजार डिजीज किस प्रोटोजोआ की वजह से होती है? लीशमैनिया की वजह से। In Leishmania binary fission takes place in definite plane. Leishmania में बाइनरी फिशन एक पर्टिकुलर प्लेन से ही होगा, डेफिनाइट फिक्स प्लेन से होगा, जबकि अमीबा में जो बाइनरी फिशन होगा बच्चा लोगों वो किसी भी प्लेस से हो सकता है, किसी भी प्लेन से हो सकता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन डाल दीजिए, एक नंबर का काफी बार आ चुका है, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देना। क्लियर, पक्का? चलिए तो आगे बढ़ते हैं बच्चा लोग, आगे हम आ रहे हैं मल्टीपल फिशन। मल्टीपल सबको पता है, दो से ज्यादा। तो the fission in which a parent body split to form many new organism, जिसमें पेरेंट की बॉडी स्प्लिट होकर बहुत सारे नए ऑर्गेनिज्म बनाती हो एट अ टाइम, एक ही टाइम पे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जाती है, that is called multiple fission. याद रखिए हमारे सिलेबस में एक ही एग्जांपल है, that is क्या है बच्चा लोगों, प्लाज्मोडियम मलेरियल पैरासाइट, जिसकी वजह से मलेरिया होता है, प्लाज्मोडियम। तो आइए बच्चे लोगों हम पढ़ते हैं मल्टीपल फिशन इन प्लाज्मोडियम। तो मल्टीपल फिशन इन प्लाज्मोडियम में क्या होता है बच्चा लोगों, unfavourable conditions, a layer is formed around the cell of Plasmodium, this layer is called cyst. Actual में क्या होता है, प्लाज्मोडियम है इस तरह से अपनी सेल के चारों तरफ एक अनफेवरेबल कंडीशन में सिस्ट बना लेता है। आप देखो जब ठंड पड़ती है तो आप भी अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं आपके लिए, और आप जैकेट्स पहनना स्टार्ट करते हैं तो वो सिस्ट बना लेता है अनफेवरेबल कंडीशंस में। Okay, inside the cyst nucleus divide into many nucleus. Cyst के अंदर का जो न्यूक्लियस होता है वो बहुत सारे न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाता है। क्लियर, इस तरह से सिस्ट के अंदर ही अंदर बहुत सारी क्या बन जाती हैं, डॉटर सेल्स बन जाती हैं इनसाइड the cyst. Clear बच्चे लोगों? In favourable condition, favourable condition जब आती है, जब गर्मी आएंगी तो आप जैकेट उतार देंगे। इसी तरह जब फेवरेबल कंडीशंस आती हैं तो सिस्ट क्या हो जाती है, ब्रेक्स, और daughter cells are release to form many Plasmodium, और सारी डॉटर सेल बाहर निकल के क्या बना लेती हैं, प्लाज्मोडियम बना लेती है। सबको आया बच्चा लोगों? और ये डायग्राम है, देखिए डायग्राम द्वारा से समझते हैं बच्चा लोगों। ये क्या था, न्यूक्लियस है, ओके, और एक क्या बना ली उसने, हार्ड लेयर सिस्ट बना ली। न्यूक्लियस सिस्ट के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस में डिवाइड हो गया, देखिए कितने सारे न्यूक्लियस बन गए। और जब फेवरेबल कंडीशन आती है सिस्ट ब्रेक हो जाती है और सारे प्लाज्मोडियम बाहर निकल के आ जाते हैं। That is called कौन सा फिशन बच्चा लोगों, मल्टीपल फिशन। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार पेपर में आ चुका है। क्लियर? तो ये था पहला रिप्रोडक्शन, that is fission. चलिए बच्चे लोगों नेक्स्ट रिप्रोडक्शन पे मूव कर रहे हैं, that is budding. Budding, बडिंग, बड क्या होती है? तो बच्चे लोगों को पहले बड समझिए। Bud is a small outgrowth, ये कोई ग्रोथ हो जाती है बॉडी के बाहर, बॉडी के ऊपर, okay, which grows to form new organism. Clear? तो आइए बडिंग क्या होगा? The reproduction in which small part of the body of the parent grows out as a bud. मतलब कोई पार्ट है बॉडी का, वो बड की तरह, एक्स्ट्रा ग्रोथ की तरह बिहेव करता है और बाद में वो अलग होकर, डिटैच होकर एक क्या बना लेता है बच्चा लोगों, नया ऑर्गेनिज्म बना लेता है। That is called budding. Clear? बहुत बार आता है बडिंग। ओके, तो आइए बडिंग अभी मैंने बताया बड। तो बच्चा लोगों एग्जाम्पल है हमारे सिलेबस में ईस्ट और हाइड्रा। ईस्ट और हाइड्रा बडिंग के द्वारा रिप्रोडक्शन शो करते हैं। तो पहले हमारे सिलेबस में बडिंग इन ईस्ट, देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत बार पेपर में आया। तो on the outside of cell wall a bud appears. Yeast के सेल वॉल पे अचानक से एक ग्रोथ पैदा हो जाती है, देखिए हो गई, that growth is called bud. अब बड में क्या होता है बच्चा लोगों, एक न्यूक्लियस जो पेरेंट में था वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा और एक पार्ट पेरेंट में रह जाएगा और एक पार्ट किसमें आ जाएगा, बड में आ जाएगा। सेम कहानी, the nucleus of parent yeast divides into two parts, one of them enter into bud. Clear? पक्का रहा है समझ में? चलिए तो नेक्स्ट बच्चा लोगों, आफ्टर सम टाइम जो बड थी, अभी मैंने बताया था ऐसे, तो जो बड थी वो क्या हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी और डेवलप होके नया ईस्ट बनाएगी। सबको आया, Asexual Reproduction है। The budding in yeast takes place so fast. Budding जो होती है ना ईस्ट में, वो बहुत जल्दी जल्दी होती है, और जल्दी जल्दी होती है तो जो बड बनी है वो बड अपनी एक और बड बना लेती है, फिर वो एक और बना लेती है, फिर वो एक और बना लेती है, फिर वो एक और बना लेती है। तो इस तरह से क्या बन जाती है, एक ईस्ट, ईस्ट की एक चेन बन जाती है, चेन ऑफ ईस्ट सेल्स बन जाती है। क्लियर? पक्का? ये डायग्राम है, ये हंड्रेड परसेंट आता है, वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम है, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देना, हंड्रेड परसेंट डायग्राम है, ईस्ट सेल डेवलपिंग बड, और देखिए ये बड डेवलप हुई और ये चेन बन गई बड की। क्लियर? पक्का आ रहा है समझ में? चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं, बडिंग इन हाइड्रा। इसका डायग्राम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट डाल दीजिए, important topic. Hydra reproduce by budding using the regenerative cells. Hydra budding करता है, पेपर में आता है कौन सी सेल्स को यूज करके, रीजेनरेटिव सेल्स को यूज करके। A bud appears as an outgrowth in hydra due to repeated cell division. जब किसी पार्ट का देखिए डायग्राम देखना, ये हाइड्रा था, अचानक से ये वाला पार्ट उसका क्या हुआ, ग्रो करने लगा रिपीटेड सेल डिवीजन से, इसको हमने बड नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया? Bud. After the maturity the bud detaches from the parent body and develop into new hydra. और कुछ टाइम बाद देखिए ये जो बड है वो ग्रो होगी और ग्रो होके मैच्योर होके पेरेंट हाइड्रा से अलग हो जाएगी और नया हाइड्रा पैदा करेगी। देखिए डिटैच हो गया, पूरा एक हाइड्रा बन गया और यहाँ से टूट के नया हाइड्रा पैदा कर देगी। क्लियर? हाइड्रा के इस पार्ट को क्या कहते हैं पूछ सकता है, that is tentacles. Okay, चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं बच्चा लोगों। In some organism the bud remains attach to the parent body permanently. कुछ ऑर्गेनिज्म में पेरेंट की बॉडी हमेशा बड से जुड़ी रहती है, यानी बड उससे अलग ही नहीं होती, परमानेंटली चिपक जाती है और एक कॉलोनी बना लेती है बड की, जैसे स्पंज में होता है, कोरल्स में होता है। कोरल्स आपने ज्योग्राफी में पढ़े होंगे, कोरल रीफ्स है ना, वो कोरल्स में होता है। तो ये था बडिंग। पक्का डायग्राम आएगा, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चा लोगों ये डायग्राम है, that is budding in hydra. काफी बार पेपर में पूछा जाता है और आता है। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे इसमें बड पहले क्या हुई बच्चा लोगों, ये पेरेंट हाइड्रा है, बड यहाँ से क्या हुई बच्चा लोगों, ग्रो हुई, बड <clears throat> develop होने लगी, एक नई बड पूरी तैयार हो रही है, नया हाइड्रा पैदा हो रहा है और यहाँ पे वो डिटैच हो गया। ओके, तो बडिंग से नया हाइड्रा पैदा हो गया, that is called budding. Clear सबको आ गया पक्का? बोला करिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, काफी बार पेपर में आता है। तो चलिए बच्चे लोगों नेक्स्ट रिप्रोडक्शन की तरफ मूव कर रहे हैं और नेक्स्ट रिप्रोडक्शन है बच्चा लोगों आपका that is regeneration. Regeneration है ना, आपने कभी स्टार फिश देखी हो, आपने कभी लिजर्ड देखी? लिजर्ड, लिजर्ड की आप, अ, पैर पर, लिजर्ड के, अ, पूंछ पर अगर आप पैर रख देते हैं ना तो वो छोड़ के भाग जाती है, क्योंकि वो बाद में उससे, अ, उसे ग्रो कर लेती है, रीजनरेट कर लेती है। तो कुछ ऑर्गेनिज्म बॉडी पार्ट ग्रो करते हैं, रीजनरेट करते हैं, कुछ ऑर्गेनिज्म पूरा ही नए ऑर्गेनिज्म बना लेते हैं, है ना। तो देखते हैं क्या है रीजनरेशन, वेरी इंपॉर्टेंट। देखते हैं the ability of an organism to give rise to new organism from its body part. Body part से नए ऑर्गेनिज्म को पैदा करना That ability is regeneration. किन किन में हमें पढ़ना है? हाइड्रा में और प्लेनेरिया में। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रीजनरेशन इन प्लेनेरिया। आइए इंपॉर्टेंट डालेंगे, hundred percent very important. If the body of planaria, suppose planaria की बॉडी है किसी भी तरह से टूट जाए, कट जाए into a number of pieces, then each piece of planaria gets regenerate to complete planaria by growing all missing parts. देखिए डायग्राम, ये डायग्राम दिख रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम है। देखिए ये प्लेनेरिया है, इसके तीन पार्ट अलग-अलग हो गए, किसी तरह से कट गए, तो हर पार्ट धीरे-धीरे क्या करेगा, कंप्लीट ग्रो करेगा और हर पार्ट से एक नया प्लेनेरिया बन गया। तीन पार्ट्स हुए, तीन नए प्लेनेरिया पैदा हो गए। समझ में आया? पक्का रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर? तो देखिए इस डायग्राम को बच्चों, वही सेम डायग्राम मैंने आपको कलर वे में भी दिखा दिया है। एक प्लेनेरिया है, प्लेनेरिया तीन पार्ट्स में डिवाइड हुआ, हर पार्ट उसका कंप्लीट ग्रो करता है धीरे धीरे और कंप्लीट ग्रो करके तीन नए प्लेनेरिया में पैदा हो जाता है। तो ये कहते हैं रीजनरेशन। क्लियर सबको आगे बच्चा लोगों, पक्का आ रहा है? तो ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट डायग्राम डालिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम है, जरूर आपको आने चाहिए और पेपर में आते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं बच्चा लोगों, और नेक्स्ट टॉपिक है आपका, देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो बच्चा लोगों नेक्स्ट एग्जाम्पल है हाइड्रा का, इसमें भी रीजनरेशन होता है। तो मतलब हाइड्रा में दो दो तरीके से Asexual Reproduction होती है, एक बडिंग से और रीजनरेशन से आ सकता है पेपर में। सेम कहानी है, हाइड्रा की बॉडी भी अगर किसी भी तरीके से कुछ पार्ट्स में कट जाती है तो हर पार्ट से हाइड्रा का एक नया ऑर्गेनिज्म पैदा हो जाता है by growing all missing parts. इसका डायग्राम हमारे सिलेबस में इसलिए नहीं बना रहे हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार बोर्ड में आ चुका है ये क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देंगे, very very important question. Explain why more complex organism can not give rise to new organism by the process of regeneration. ये कह रहा है कि सर हाइड्रा ने रीजनरेशन कर लिया, प्लेनेरिया ने कर लिया, क्या हम लोग कर सकते हैं रीजनरेशन से नए बच्चे? अगर ऐसा होता तो बहुत लफड़ा होता। तो क्यों नहीं कर सकते कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म नए ऑर्गेनिज्म पैदा रीजनरेशन से? उसका पहला रीजन है क्योंकि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म का बच्चा लोगों को बॉडी डिजाइन हाईली कॉम्प्लिकेटेड होता है and they have specific organs for specific function. और हमारी बॉडी में स्पेसिफिक ऑर्गन्स होते हैं स्पेसिफिक फंक्शंस के लिए, ब्रीथिंग के लिए ब्रीथिंग सिस्टम है पूरा, आपने देखा होगा, सर्कुलेशन के लिए सर्कुलेटरी सिस्टम है, रिप्रोडक्शन के लिए रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, सब कुछ अलग-अलग सिस्टम है जो कि केवल रीजनरेशन से पैदा नहीं हो सकते। ओके, और दूसरा रीजन है देयरफॉर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है very high degree of organisation. आपने कभी नाइन्थ में पढ़ा होगा, क्योंकि हमें सेल से टिश्यू और टिश्यू से ऑर्गन्स, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गेनिज्म, रीजनरेशन से हम सेल से टिश्यू तो बना सकते हैं, बट टिश्यू से ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गेनिज्म को क्रिएट नहीं कर सकते। Hence it is not possible to form new organism by the process of regeneration. एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर पेपर में आता है। सबको समझ में आ रहा है बच्चा लोगों? पक्का आया? तो चलिए नेक्स्ट आगे की ओर मूव करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं और हमारा रीजनरेशन खत्म होने के बाद अब आता है आपका फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन क्या कह रहा है? आपको लगेगा सर फ्रेगमेंटेशन इंग्लिश में टूटना ही होता है, फिशन भी टूटना होता है, अंग्रेजी में दोनों सेम है बट यहाँ पे डिफरेंस है। तो आइए क्या होता है फ्रेगमेंटेशन बच्चा लोगों? The breaking up of the body of simple multicellular organism two or more fragments. मतलब किसी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म की, सिंपल मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बॉडी दो या दो से ज़्यादा फ्रेगमेंट्स में टूट जाए और हर फ्रेगमेंट से एक नया ऑर्गेनिज्म पैदा हो, that is called क्या? फ्रेगमेंटेशन। रीजनरेशन जैसा है बट रीजनरेशन नहीं है। क्लियर? तो बच्चा लोगों फ्रेगमेंटेशन किन किन में होता है? हमारे सिलेबस में है स्पाइरोगायरा, एक ही एग्जांपल है हमारे सिलेबस में, that is spirogyra. इसका डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले देखते हैं क्या है फ्रेगमेंटेशन इन स्पाइरोगायरा। तो spirogyra is a filamentous algae, filament की फॉर्म में होता है, फीते जैसा फॉर्म में होता है, रिबन जैसी फॉर्म में, इसलिए इसे फिलामेंटस एल्गी कहते हैं। The filament of spirogyra breaks into two or more fragments and each fragments grows into new spirogyra. ये कह रहा है कि फिलामेंट जो होता है स्पाइरोगायरा का, वो या दो या दो से ज़्यादा फ्रेगमेंट में टूट जाता है और हर फ्रेगमेंट से नया स्पाइरोगायरा बनता है। तो देखिए स्पाइरोगायरा फ्रेगमेंट बने दो, दो पार्ट में टूटा और हर एक से एक नया स्पाइरोगायरा बन जाएगा। क्लियर? चलिए तो इसका समझ में आया, इसका कलर डायग्राम देखते हैं ढंग से। देखिए इस डायग्राम में बच्चा लोगों क्या कह रहा है, जो स्पाइरोगायरा दिख रहा है आपको, स्पाइरोगायरा जो दिख रहा है, this is spirogyra, fragments बने उसके, जिस तरह प्लेनेरिया पीसेस, बस उसमें रीजनरेशन, इसमें फ्रेगमेंटेशन। ग्रो के नया स्पाइरोगायरा, ग्रो के नया स्पाइरोगायरा, ग्रो के नया spirogyra. This process is called fragmentation. Clear? सबको आया बच्चा लोगों? तो अच्छा डायग्राम है, डायग्राम बीस क्वेश्चंस में काम में आता है। चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते। नेक्स्ट बच्चा लोगों आपका टॉपिक आता है spore formation. Spore formation, the reproduction in which new plants are formed from tiny spore. छोटे छोटे स्पोर्स से नए प्लांट्स बन जाते हैं, that is called spore formation. किन किन में होता है हमारे सिलेबस में? राइजोपस है, राइजोपस को ब्रेड मोल्ड भी कहते हैं, म्यूकर है, पिन मोल्ड भी कहते हैं। ओके, इनमें तो हमारे सिलेबस में राइजोपस है तो बहुत इंपॉर्टेंट है स्पोर फॉर्मेशन इन राइजोपस, ढंग से देखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। तो बच्चा लोगों, when a slice of bread is kept in a moist dark place, आपने देखा होगा ब्रेड की स्लाइस को आपने रख दिया, खुला छोड़ दिया, कुछ दिनों बाद आप देखेंगे इस पे ग्रीन ग्रीन कलर की लेयर बन जाती है। स्पोर्स ऑफ राइजोपस जो एयर में प्रेजेंट होते हैं वो इस पे सेटल हो जाते हैं और bread to form new fungus plant of Rhizopus. Clear? The Rhizopus consist of fine thread like projection called hyphae. Rhizopus के अभी स्ट्रक्चर बता रहा हूँ, उसमें छोटे छोटे जो क्या होते हैं बच्चा लोगों <coughs> प्रोजेक्शन होते हैं thread like, that are called hyphae. It has knob like structure called sporangium which contain many spores that develop into new Rhizopus. Very important है, काफी बार आया। स्पोरेंजियम के अंदर होते हैं स्पोर्स जो कि नए राइजोपस बनाते हैं। आइए मैं आपको डायग्राम बता रहा हूँ कैसे, इधर देखिए, देखिए बच्चा लोगों, स्पोर फॉर्मेशन इन राइजोपस का डायग्राम आपको मैंने बताया था। जो थ्रेड लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, that thread like projection is called, क्या कहलाएँगे, एक मिनट, जो थ्रेड लाइक प्रोजेक्शन है बच्चा लोगों, this is called hyphae. Okay, इसके ऊपर जो नोब लाइक स्ट्रक्चर देख रही है आपको, this very important है, पक्का आता है, that is called sporangium. और इसके अंदर ही भरे होते हैं क्या, स्पोर्स। और जब ये स्पोरेंजियम के फट जाते हैं तो ये सारे स्पोर्स बाहर रिलीज हो जाते हैं और हर स्पोर्स से एक नया राइजोपस बन सकता है। क्लियर, पक्का? तो ये स्पोर फॉर्मेशन इन राइजोपस। चलिए नेक्स्ट कह रहा है advantage of spore formation. Advantage of spore formation में बच्चा लोगों, पहला it is faster mode of reproduction. एक ही बार में बहुत सारे स्पोर्स बाहर निकल आते हैं और सबसे एक नया राइजोपस बनने के चांसेस रहते हैं। और ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस्ड आर आइडेंटिकल, और सबसे बड़ी बात सारे राइजोपस पैदा होते हैं वो एक जैसे होते हैं। तो एडवांटेज है, काफ़ी बार पेपर में आया है। चलिए बच्चों, ये डायग्राम है, ये डायग्राम देख लीजिए आप, स्पोर्स, स्पोरेंजियम, स्पोरेंजियम ही बोलेंगे, ओके, और that are hyphae. Clear? चलिए नेक्स्ट है बच्चा लोगों, spore formation Takes place in unicellular and multicellular organism, दोनों में होता है, यूनिसेलुलर में भी होता है और मल्टीसेलुलर में भी होता है। यूनिसेलुलर का एग्जांपल जैसे बैक्टीरिया में, और मल्टीसेलुलर का एग्जाम्पल मॉस, राइजोपस, फर्न, इन सब में होता है। सिलेबस में हमारे में कौन सा था? राइजोपस। क्लियर? पक्का? चलिए नेक्स्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके बिना तो बोर्ड वाला पेपर ही नहीं बनाता। Hundred percent two thousand twenty four percent exam में, पक्का, वेरी इंपॉर्टेंट। <coughs> तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन बच्चे लोगों, the production of new plants from the part of old plant, मतलब प्लांट के पुराने पार्ट से ही नए प्लांट का बन जाना without the help of any sex cell. है सर, प्लांट के पुराने पार्ट से तो नया प्लांट बनता है सेक्सुअल में। सेक्सुअल में सेक्स सेल्स इन्वॉल्व होती हैं, बट यहाँ पे कोई सेक्स सेल्स इन्वॉल्व नहीं होंगी, गैमेट्स इन्वॉल्व नहीं होंगे, is called vegetative propagation. Clear? Two types के होते हैं, नेचुरल और artificial vegetative propagation, very important, एक नेचुरल और एक आर्टिफिशियल। आइए तो नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपगेशन में क्या होता है? In this type of propagation roots, stem, leaves are involve, मतलब रूट्स, स्टेम और लीफ से, रूट से नया प्लांट पैदा होगा, स्टेम से हो सकता है, लीफ से हो सकता है। तो देखते हैं, ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना। इधर buds present on stem, stem में, स्टेम की वजह से कौन कौन से प्लांट्स पैदा होते हैं, और बड्स का नाम क्या है? Adventitious buds. तो ग्रास में स्टेम से पैदा होता है ग्रास, पटेटो स्टेम से पैदा होता है, याद रखिए पटेटो जो है स्टेम, अंडरग्राउंड स्टेम, वो स्टेम का नाम है ट्यूबर। जिंजर भी स्टेम से पैदा होता है, राइजोम, जिंजर भी स्टेम है, और अनियन भी स्टेम से पैदा होता है, उस अनियन के स्टेम का नाम है बल्ब। ये तीनों स्टेम्स हैं। पटेटो, पटेटो के स्टेम का नाम ट्यूबर, जिंजर, जिंजर के स्टेम का नाम राइजोम, अनियन के स्टेम का नाम बल्ब। ये सब स्टेम से पैदा होते हैं, बहुत important. Buds present on roots, root से कौन कौन पैदा होता है? रूट से पैदा होते हैं बच्चा लोगों sweet potato, sweet potato is a root not a stem. Radish, radish is a root, carrot, dahlia, ये सब रूट्स होती हैं, रूट से पैदा होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है बच्चा लोगों आपका buds present on leaves, leaves से कौन सा नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपगेशन होता है? The most important that is bryophyllum, bryophyllum बहुत बार पेपर में आया है। तो आइए कुछ बता रहा हूँ, बहुत ढंग से सीखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो बच्चे लोगों ये जो आपके सामने डायग्राम है, इस डायग्राम में वेजिटेटिव प्रोपेगेशन से हमने पटेटो का नया प्लांट पैदा कर रहे हैं। आपको मैं बता दूं बच्चा लोगों, पटेटो जो है उस पर आपने ऐसी आंख बनी हुई देखी होंगी इस तरह से, इन्हें हम eyes of tuber, eyes of potato कहते हैं। एक्चुअल में इन्हीं को कहते हैं ट्यूबर।
ओके, अब इनको हम ऐसे कट करते हैं, कट कर करके मतलब हर पोर्शन को ऐसे कट किया जाता है पटेटो के कि जिनमें आइज होनी चाहिए। और जब हम इसे मॉइस्ट सॉइल में लगा देते हैं, गाड़ देते हैं, तो हर आइज से देखिए इस तरह से एक नया यानी कि पार्ट पैदा होता है, नया पटेटो पैदा हो जाता है। मतलब हर पटेटो के पीस से जिसमें आइज हैं उसमें एक नया पटेटो पैदा हो जाता है। पटेटो को सीड से पैदा करना बहुत टाइम लगता है। तो आजकल जो फार्मर्स होते हैं क्या करते हैं, पुराने पटेटो लेते हैं, उनमें छोटे-छोटे पीसेस काट कर और ज़मीन में गाड़ देते हैं, जिससे नए पटेटो जल्दी जल्दी आ जाते हैं। किस किस को ये मेथड पता है, किसके घर में गांव में पटेटो की खेती होती है, उन सबको ये पता होगा। क्लियर बच्चा लोगों? ओके, चलिए नेक्स्ट बच्चा लोगों है आपका vegetative propagation in bryophyllum. Vegetative propagation in bryophyllum diagram important, इसलिए मैं डायग्राम से सारी चीज़ें समझा रहा हूँ। तो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन इन ब्रायोफिलम बच्चा लोगों का एक के द्वारा होता है, लीव्स के द्वारा। लीव्स पे बड्स पाई जाती है। अभी हमने पटेटो का देखा था, पटेटो पे स्टेम पे बड पाई जाती है। अब देखिए ये बड्स हैं जो देख रही हैं, this this notches देख रहे हैं ना, ये लीव्स पे नॉचेस देख रहे हैं, इन्हीं पर जर्मिनेशन होता है, बारिश पड़ती है तो ये यहाँ से एक नया क्या पैदा हो जाता है बच्चा लोगों, ब्रायोफिलम का प्लांट पैदा हो जाता है। देखिए तो किस पर ये बड्स पाई जाती है, किस पर पाई जाती है, लीव्स पर। तो याद रखिए एक एक नंबर के क्वेश्चंस आते हैं कि ब्रायोफिलम में किसके द्वारा होता है, buds present on the leaves. Potato पे किसके द्वारा होता है, buds present on the stem. Okay, ginger पे भी स्टेम पे होता है, <clears throat> okay, onion पे भी स्टेम से होता है, स्वीट पटेटो पर रूट, रूट से होता है। ओके बच्चा लोगों, चलिए तो ये था बच्चा लोगों आपका नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपगेशन। क्लियर। अब हम पढ़ते हैं आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपगेशन। तो बच्चा लोगों there are three methods of artificial vegetative propagation. पहला कटिंग, दूसरा लेयरिंग, तीसरा grafting. All three are very important, काफ़ी बार पेपरों में पूछा जाता है। तो कटिंग में क्या करते हैं बच्चा लोगों, in this method any part of the plant like root, stem और लीव्स is cut. मतलब कोई भी पार्ट को कट कर लिया जाता है और उसको मॉइस्ट सॉइल में बरीड कर दिया जाता है, जो कि नया प्लांट पैदा करता है। आपने देखा होगा बहुत सारे प्लांट होते हैं, है ना, उसकी बस एक केवल स्टेम को ही, टहनी को ही केवल, अ, मॉइस्ट सॉइल में लगा दो, उससे एक नया प्लांट पैदा हो जाता है। That is called cutting. जैसे रोज में होता है, एग्जाम्पल याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, banana, grapes, bougainvillea, chrysanthemum etcetera. Okay बच्चा लोगों, बहुत इंपॉर्टेंट है कटिंग। कटिंग का डायग्राम दिखा रहा हूँ, ढंग से देखेंगे सारे बच्चा लोगों।
तो बच्चा लोगों आपके सामने है vegetative propagation by cutting. Cutting के द्वारा किस तरह से वेजिटेटिव प्रोपेगेशन किया जाता है। इस मेथड में बच्चा लोगों हमने अभी बताया था आपको कि प्लांट के किसी पार्ट को आइदर वो रूट हो सकता है, स्टेम हो सकता है या लीव हो सकता है। इसको हम कट कर लेते हैं। ओके, कट कर लिया और कट करके बच्चा लोगों इसको हमने किसमें डाल दिया बच्चा लोगों, उसके मॉइस्ट सॉइल में, जिसमें आ, उसे न्यूट्रिएंट्स मिले और वो ग्रो करके एक नया प्लांट बनाता है। सबको समझ में आया बच्चों? तो इस तरह से हमने अभी जैसे गुलाब के केस में, रोज के केस में आप करते हैं, घर पे कभी आपने गार्डनिंग की हो तो क्या करते हैं, रोज की छोटी छोटी टहनी ले आते हैं और उसे मॉइस्ट सॉइल में लगा देते हैं, गमले में लगा देते हैं, तो एक नया रोज का प्लांट आने आ जाता है। देखा होगा आपने, that is called cutting. Clear? पक्का? तो चलिए बच्चे लोगों, नेक्स्ट कटिंग के बाद नेक्स्ट मेथड आती है आपकी लेयरिंग। ओके, तो next very important layering. Clear? बच्चे लोगों लेयरिंग में क्या करते हैं, इस मेथड में हम, in this method a branch of stem which consist of adventitious buds, okay, adventitious roots. तो हम क्या करते हैं बच्चा लोगों, बड्स मत लिखना, रूट्स लिखना। तो हम ऐसी ब्रांच को काटते हैं, काटते नहीं खींचते हैं, पुल करते हैं, ओके, जिसमें एडवेंटिशियस रूट्स और टूवर्ड्स the ground, ground की तरफ। जैसे कोई प्लांट है सपोज है, इसकी हमने ब्रांच को खींचते ही खींचकर और उसे सॉइल में लगा दिया, इससे एक नया प्लांट पैदा हो जाएगा। This clear? Okay, and buried in the moist soil, moist soil. Clear? This branch is called layer and this process is called layering. किस किसमें किया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट, पक्का पूछेगा। जैस्मिन में किया जाता है, लेमन, स्ट्रॉबेरी, ओके, और बच्चा लोगों this is hibiscus, hibiscus में किया जाता है, ओके, हाइबिस्कस, चाइना रोज और बोगेनविलिया में किया जाता है। क्लियर? बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए इसके डायग्राम से आपको समझाता हूँ और क्लियर होगा। हर चीज़ को डायग्राम से समझा रहा हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए टॉपिक। क्लियर? चलिए तो देखो बच्चे लोगों, आपके सामने है डायग्राम और लेयरिंग का क्या है, कैसे है। इधर देखिए सारे लोग, इधर इसमें क्या किया हमने, प्लांट की एक ब्रांच को पुल किया, पुल करके फ्लेक्सिबल ब्रांचेज होती हैं और किसमें बेटा बरीड कर दिया मॉइस्ट सॉइल में। आप देख रहे हैं उसमें कैसी रूट्स होनी चाहिए, एडवेंटिशियस रूट्स, तो उससे एक नया प्लांट्स पैदा हो जाता है। That layer is, that is called layer और this process is called layering. तो ऐसे हम जैस्मिन वगैरह में करते हैं, लेमन में करते हैं, हाइबिस्कस में करते हैं। ओके, तो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, पेपर में आते हैं। नेक्स्ट आता है ग्राफ्टिंग, वेरी इंपॉर्टेंट है, ग्राफ्टिंग कैसे करते हैं। ओके, चलिए चलिए बच्चे लोगों ग्राफ्टिंग कर रहे हैं। ग्राफ्टिंग में क्या होगा देखते हैं। इस मेथड में, in this method cut stem of two different plants are joined together in such a way that they grow as a single plant is called grafting. आइए देखिए इस मेथड में क्या करते हैं, हमने एक प्लांट का, है ना, एक प्लांट है उसके टॉप पार्ट को काट दिया, एक प्लांट ए था, है ना, और एक प्लांट ए था, इसका टॉप पार्ट हटा दिया और इसका नीचे बॉटम, इस टॉप पार्ट को हमने इसके बॉटम पे लगा दिया, ऊपर का रफ। तो देखिए हमने ग्राफ्ट किया, पहले से ही एक प्लांट था, उसका टॉप पार्ट हटाया और दूसरे के बॉटम पे लगा दिया। क्लियर। जो टॉप पार्ट होता है बच्चा लोगों याद रखना, the portion of plant which is grafted on other plant is called scion. जो जिस पार्ट को हम लगा रहे हैं किसी दूसरे प्लांट पे, that is scion या सायन स्टेम विदाउट रूट्स। आप देख रहे होंगे इसमें कोई रूट्स नहीं है, ऊपर वाला टॉप पार्ट है तो उसमें रूट्स कहाँ होंगे। And the plant on which grafting is done is called stock. और जिस पे ग्राफ्टिंग कर रहे हैं, जिस पे ग्राफ्टिंग कर रहे हैं that is called stock. Clear. तो हमने क्या किया, किसी दूसरे पार्ट का टॉप प्लांट है ये, वो हमने किसी दूसरे प्लांट के बॉटम पार्ट पे लगा दिया। ओके, दोनों को टाइट कर दिया, देखिए बांधा हुआ है ढंग से। तो देखिए आप, दो दिल और एक जान है, इस तरह से ग्रो करते हैं कि मानो एक ही प्लांट है। ओके, तो जिस पार्ट को हम ग्राफ्ट कर रहे हैं that is called Sion, और जिस पर कर रहे हैं that is called stock. Okay, बहुत अच्छा टॉपिक है ग्राफ्टिंग, सबको समझ में आया? चलिए ओके, तो स्टॉक स्टेम विदाउट, स्कॉन होता है स्टेम विदाउट रूट्स और स्टॉक होता है stem with roots. Grafting is done to improve variety of fruits. Fruits की वैरायटी को इम्प्रूव करने का काम आता है। जैसे अब आपको पता है एक दस है मैंगो है, मैंगो को पैदा होने में सीड से 10 से 15 साल लग जाते हैं, बहुत टाइम लगता है। तो इसलिए क्या करते हैं, मैंगो के पुराने प्लांट के टॉप पार्ट को हटा दिया जाता है और उस पर नए प्लांट का टॉप पार्ट लगा दिया जाता है, जिससे कि जो वैरायटीज है वो इम्प्रूव भी हो जाए और जल्दी भी पैदा हो जाए। तो किस किस के केस में करते हैं, मैंगो है, एप्पल है, ऑरेंज है, गुआवा है, एसेट्रा। क्लियर? पक्का? चलिए तो बच्चा लोगों नेक्स्ट है why is vegetative propagation practised for growing some type of plants. ये पक्का क्वेश्चन आएगा बोर्ड में, हंड्रेड परसेंट लिख दीजिए। और write advantage of vegetative propagation. तो पहला पॉइंट है it is use for growing certain plants which do not produce viable seeds. मतलब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन उन प्लांट्स के लिए किया जाता है जिनमें सीड्स पैदा नहीं होते या जो सीड्स के बिना ही रहते हैं, उनको हम वेजिटेटिव प्रोपेगेशन से पैदा कर सकते हैं। क्लियर? दूसरा, it is use for growing plants which require longer time to grow and become mature. जैसे मैंने मैंगो का एग्जांपल दिया, बहुत टाइम लगता है उसे, पाँच दस साल कौन वेट करेगा मैंगो लाने के लिए, तो इसलिए इस मेथड को अप्लाई किया जाता है जिससे कि जल्दी टाइम में वो ग्रो हो जाए और मैच्योर हो जाए। Plants which require lots of care during early stage can also be grow. Jin plants को शुरुआत में बहुत केयरिंग की जरूरत होती है उनको हम इस मेथड से ग्रो करा सकते हैं। It is cheaper, easier and more rapid method, बहुत जल्दी जल्दी होता है। क्लियर? तो ये सारे आपने देखे वेजिटेटिव के एडवांटेज थे। अब आता है डिसएडवांटेज क्या है वेजिटेटिव प्रोपगेशन के। It induces over crowding, जब जल्दी जल्दी बच्चे होंगे तो पक्का ओवर क्राउडिंग होगी। क्लियर? ज़्यादा जल्दी जल्दी प्लांट्स होंगे तो ओवर क्राउडिंग होगा। There is no chances of variation, obviously exact parents की तरह होंगे इसलिए कोई चांसेस नहीं होते वेरिएशन के। The disease of parents get transfer to the offspring, parents की डिजीज ऑफस्प्रिंग में भी ट्रांसफर हो जाती है। और न्यू करेक्टर्स हम पैदा नहीं कर सकते और पुराने करेक्टर्स को हम ख़त्म नहीं कर सकते मेथड के द्वारा, क्योंकि हमें तो एग्जैक्ट वैसा का वैसे ही पैदा करना है, क्योंकि इसमें सेक्स सेल्स तो इन्वॉल्व हो नहीं रही हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट था डिसएडवांटेज ऑफ वेजिटेटिव प्रोपगेशन। सबको समझ में आया बच्चे लोगों को? बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है पेपर में वेजिटेटिव प्रोपगेशन के ऊपर कोई ना कोई। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आगे की ओर मूव करते हैं बच्चा लोगों। नेक्स्ट टॉपिक है आपका टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर ढंग से देखेंगे। कभी आपने टेस्ट ट्यूब बेबी का नाम सुना है? टेस्ट ट्यूब बेबी में क्या करते हैं सबको पता है, स्पर्म्स और ओवा को बॉडी से बाहर फ्यूज कराया जाता है, है ना, बाहर फर्टिलाइज करा के फिर यानी कि बेबी पैदा किया जाता है। सेम कहानी यहाँ पर है, tissue culture, micro propagation in vitro outside the body, body के बाहर प्लांट पैदा होगा। देखिए कैसे नर्सरी में ऐसे कर दिया जाता है। नर्सरी होती है ना, प्लांट्स क्रिएट होते हैं, प्लांट्स पैदा होते हैं, प्लांट्स की केयरिंग होती है। तो the production of new plants from plant tissue in a synthetic medium, मतलब कल्चर सॉल्यूशन, मतलब हार्मोन्स, हार्मोनल मीडियम।
Is called tissue culture. Clear? तो नए प्लांट का पैदा होना प्लांट के टिश्यू से, प्लांट की सेल से सिंथेटिक मीडियम में क्या कहलाता है? Tissue culture. कैसे करते हैं ढंग से देखना बच्चा लोगों, है ना। Method, some plant tissues are taken from root tip और शूट टिप। किसी भी याद है रूट टिप और शूट टिप से क्यों ली जाती है प्लांट टिश्यू? क्योंकि इन्हीं में होता है कौन सा हार्मोन? ऑक्सिन हार्मोन, जो सबसे ज़्यादा ग्रो करता है, ग्रो करने में हेल्प करता है। And place in a synthetic medium. Synthetic medium का मतलब हमने एक ऐसे केमिकल्स में डाल दिया जिसमें प्लांट्स के क्या होते हैं? हार्मोन्स। ओके, जिससे कि सेल्स डिवाइड होंगी, cells divide to form lump cell called callus. क्या बोलेंगे इसे? C A double L U S, callus. तो आप देखेंगे छोटी छोटी क्या पैदा हो जाएंगे, सेल्स का डिवाइड होके सेल्स डिवाइड होंगी और डिवाइड होके लंप बन जाएगा, that is called callus. Now अब क्योंकि कैलस बनने में, सेल के डिवीजन होने में सारे हार्मोन्स कंज्यूम हो गए, तो हमें फिर दोबारा से जो कैलस बना है उसको एक अनदर सिंथेटिक मीडियम में ट्रांसफर करते हैं, जिससे कि रूट्स पैदा होती हैं, धीरे धीरे उसके पार्ट्स पैदा हो रहे हैं ना, फिर नेक्स्ट, अ, रूट्स पैदा हो गई तो फिर कंज्यूम हो गए, फिर नेक्स्ट सिंथेटिक मीडियम में ट्रांसपोर्ट करेंगे, ट्रांसफर करेंगे और क्या पैदा हो जाएंगी? शूट डेवलप हो जाएंगी। और इस तरह से धीरे धीरे एक छोटा सा प्लांट पैदा होता है, जिसे हम प्लांटलेट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Plantlets, P L A N T L E T S, L E T S. Clear? चलिए, और किन में काम आती है मेथड? ऑर्नामेंटल प्लांट्स, जो डेकोरेटिव प्लांट होते हैं ना, सजावट के, आपने कभी फूल बंगला देखा हो मंदिरों में सजते हुए, ऑर्किड्स, डालिया, क्राइसेंथेमम, ओके, कार्नेशन, ये सब ऑर्नामेंटल प्लांट्स होते हैं जो सजावट के काम आते हैं। बहुत बड़े-बड़े प्लांट्स होते हैं, वो इसी मेथड से पैदा किए जाते हैं, टिश्यू कल्चर से। Clear? Advantage of tissue culture, एक तो वेरी फास्ट मेथड है, तुरंत बच्चे लो फटाफट से, ओके, वेरी लिटिल स्पेस, बहुत कम स्पेस में बहुत बच्चे हो जाते हैं, और बच्चे मतलब प्लांट्स हो जाते हैं, और it can be done for whole year, पूरी साल कर सकते हैं आप। क्लियर? कोई यानी कि फेवरेबल और अनफेवरेबल कंडीशन हो तभी कर पाएंगे। क्लियर? सबको आ रहा है? चलिए तो बच्चे लोगों नेक्स्ट इसका डायग्राम बता रहा हूँ मैं आपको, वो अच्छी तरह से टिश्यू कल्चर का डायग्राम देखेंगे। तो देखिए बच्चे लोगों, this is the diagram of tissue culture. Okay, diagram based questions में पूछ सकता है। तो बच्चा लोगों सबसे पहले क्या किया है, देखिए टिश्यू लिया गया है एक एडल्ट प्लांट का, और जनरली कहाँ से लिया जाता है, रूट टिप और शूट टिप। शूट टिप मतलब लीफ से ले लिया इसने, है ना, देखिए ले लिया, और किस में डाल दिया, कल्चर सॉल्यूशन में डाल दिया। कल्चर सॉल्यूशन मैंने बोला था क्या होते हैं इसमें, हार्मोन्स होते हैं प्लांट्स के, जिससे प्लांट जल्दी जल्दी ग्रो करे। अब देखिए आपने जो सेल्स थी, एक सेल टिश्यू लिया था, वो सेल्स का मास बना दिया, और सेल्स के मास को क्या कहते हैं, कैलस, मतलब बहुत सारी सेल्स बन जाती हैं डिवाइड होकर। अब <coughs> क्योंकि सेल्स का मास बन के सारे हार्मोन्स यूज हो गए, फिर हमने इस सेल्स के मास को नए सिंथेटिक मीडियम में डाला, नए सिंथेटिक मीडियम में डाला, देखिए आपको धीरे धीरे छोटा छोटा पहले रूट्स पैदा होंगी, फिर धीरे धीरे उसके सारे पार्ट्स पैदा होंगे, एक नया प्लांट पैदा हो जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट टिश्यू कल्चर याद रखिए किनके काम आता है, ऑर्नामेंटल प्लांट्स के काम आता है, काफ़ी बार पेपर में आता है, जैसे डाहलिया, क्राइसेंथेमम, ऑर्किड्स, इन सब के काम आता है। वेरी इंपॉर्टेंट, जो ऑर्नामेंटल प्लांट्स सबको पता है वो होते हैं जो सजावट के काम आते हैं, डे-, डेकोरेशन के काम आते हैं। क्लियर? तो बहुत इंपॉर्टेंट था बेटा, बच्चा लोगों को ये था Asexual Reproduction। अब इसके हम क्वेश्चंस कर रहे हैं, बड़े ढंग से देखना, समझ में आएँगे आपको सारे। क्लियर? चलिए तो बताइए बच्चे लोगों को question number this is 11 to 15, multiple choice questions, choose the most appropriate option. Kala azar is, तो हमने <coughs> पढ़ा था काला आजार किसकी वजह से होता है, लीशमैनिया की वजह से होता है। और लीशमैनिया बच्चा लोगों क्या होता है, प्रोटोजोआ। तो the correct answer is third. सबको आ रहा है बच्चे लोगों, प्रोटोजोआ डिजीज। नेक्स्ट है बच्चे लोगों मल्टीपल फिशन अकर्स इन, आपको पता होना चाहिए <coughs> मल्टीपल फिशन किसमें होता है, प्लाज्मोडियम में। और प्लाज्मोडियम के ऊपर मैंने बताया था उसकी सेल के चारों तरफ क्या बन जाता है बच्चा लोग, hard layer, that is called cyst. और फिर सिस्ट जो न्यूक्लियस होता है वो बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड होकर बहुत सारे प्लाज्मोडियम बनाता है। The root system grows out from, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता है सीड के तीन पार्ट होते हैं, प्लूम्यूल, रेडिकल, कॉटिलिडन्स, याद है? प्लूम्यूल <coughs> क्या बनाता है बच्चा लोग, शूट या root, shoot part, stem part, ये स्टोर्स फूड, ये पक्का आएगा पेपर में क्वेश्चन, इसका डायग्राम भी इंपॉर्टेंट। और रेडिकल्स फ्यूचर की रूट बनाता है, तो the correct answer is radicle. Clear? पक्का। Next, permanent fertility control in male is achieved by, permanent मतलब कभी बच्चा ही ना पैदा कर सके मेल, कौन सी मेथड से होता है, that is surgical method. और सर्जिकल मेथड मेल में कहलाती है वैसेक्टोमी, फीमेल में कहलाती है ट्यूबेक्टोमी। क्लियर? <clears throat> चलिए नेक्स्ट बच्चा, essential parts of flower are, essential part obviously essential parts वो होंगे जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होंगे। और मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन कौन से देख रहे हैं बच्चा लोगों आपको, stamens and pistils, carpels, okay, that is fourth. Clear? पक्का बोलो, ये पार्ट जरूर होना चाहिए, that is reproductive part of flower.
आपका वही सेम कहानी है, फ्लावर के अगर जो पंखुड़ियाँ हैं वो अगर गिर जाएंगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उसका रिप्रोडक्टिव पार्ट ही गिर गया, निकल गया, तो वो कैसे नया रिप्रोडक्शन कर पाएगा। सेम कहानी है, किसी इंसान का हाथ टूट जाए तो वो जिंदा रह स-, आ, मतलब आगे की जनरेशन को कंटिन्यू रख सकता है, बट ओके उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बिना वो आगे की लाइफ को मेंटेन, आगे की जनरेशन को मेंटेन नहीं रख पाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं। क्लियर? ट्रू और फॉल्स बताने हैं इधर। Papaya is unisexual flower, okay, सबको पता है। Progesterone is secreted by testis, no, किसके द्वारा होता है? Ovary. Yeast reproduce by regeneration, no. Yeast में क्या होती है सबको पता है, बडिंग। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पक्का आता है। Clear? Pistil is the female part of the plant, yes. Pistil बोलो या कार्पल, बात एक ही है। AIDS is a bacterial disease, no, that is viral disease. Clear? चलिए एयर आपके होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट डालिए और जल्दी जल्दी से करके बताइए मुझे, मैं आपके लिए दे रहा हूँ। Gonorrhoea is sexually transmitted disease, is caused by virus. सारे आपको आंसर बताने हैं। Ovary release one egg every month, the lining of uterus is always thick and spongy. Okay, plant raised by vegetative propagation can bear flower and seed earlier than those produced from seed. Okay, plants which have lost the capacity to bear viable seeds can propagate through vegetative propagation. ये सब पढ़ा है मैंने, एक एक लाइन अभी है ना, ढंग से पढ़ना होता है। In male reproductive system, transport of sperm takes place in a fluid which also provide nutrition. The secretion of prostate gland and seminal vesicle constitute the semen. सबको पता है, बहुत आसान है, वेरी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो ये सारे क्वेश्चंस आपके होमवर्क के लिए। Amoeba reproduce by binary fission, all unicellular reproduce by sexual method. Okay, चलिए तो ये सारे क्वेश्चंस होमवर्क में लिखिए जल्दी से। क्लियर? डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस भी आएंगे और ये <clears throat> short answer type 3 marks questions. Clear? This is the questions. सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं। <clears throat> ओके, और ये name the parts level A B C D E. देखते हैं कौन कौन बताएगा। ये क्वेश्चन पक्का बोर्ड के लिए लिख दीजिए, 100% एक क्वेश्चन बोर्ड में होगा, लेबल करने के लिए या डायग्राम बनाने के लिए। द मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, human female reproductive system. Clear सबको आ रहा है?
चलिए, तो इस तरह से हमने आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा बच्चा लोगों, सबको समझ में आया होगा पक्का। खूब सारा पढ़िए, अच्छे मार्क्स लेके आइए, अच्छी तरह लाइफ को स्पेंड करिए। बोलो बाबा माँ की जय। गुड नाइट बच्चों।